तो आज फिर एक बिजनस आइडिया आपके साथ शेयर करने वाली हो और यह बिजनस आइडिया आपको लॉस के स्कोप कम देगा और मुनाफिक स्कोप जाता देगा क्योंकि जहां भी आप कोई ऐसा बिसन्स शुरू करते हैं जो महिलाओं की पसंद को दरश राता है तो उसमे क्योंकि महिलाओं को पसंद होता है बहुत अच्छा दिखना मेक अप करना या अच्छे से स्टाइलिश से बाग्स करी करना तो आज मैं आपको लीडीज बाग के बिजनस के बारे में बताऊंगी और तमाम पहलू उसके समझाऊंगी कि कैसे आप स्टार्ट अप कर सकते हैं और बैल आइकाउन का बटन जरूर दपाईगा और साथी साथ में कमें सेक्शन में लिखेगा कि किस तरह के वीडियो से आप और देखना पसंद करेंगे तो चलिए शुरुआत करते हैं आईजिया के साथ कि लेडीज बैग का बिजनस कैसे शुरू करें बैग्स की आविश आफिस बैग, ट्रैवल बैग, गिड्स बैग, लैपटॉप बैग, अन्य बैग आदी ऐसे में यदि आप बैग का बिजनस करते हैं तो ये एक बेहद अच्छा बिजनस आइडिया होगा क्योंकि ये एक ऐसा बिजनस है जो सदा बहार है जो हर मौसम में हर महीने चलने वाल है यदि आप इस बिजनस को करने का सोच रहे हैं तो सबसे पहले ये डिसाइड करें कि आप किस तरह के बैग का बिजनस करने जा रहे हैं मतलब क्या आप ट्रेवल, स्कूल, लेडिज आधी तरह के बैग का एक साथ शिरू कर रहे हैं बिजनस या फर किसी एक कैटेगरी को ह यहां हम आपको बता रहे हैं Ladies Back का Business आइडिया कि आप Ladies Back का Business कैसे शिरू करें सही जगह का चैन करें और इंटीर का भी रखें खयाल यदि आप Ladies Back बेचनी का वेवसाई करना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक अच्छी जगह का चैन करना होगा सबसे पहले एक ऐसी जगा ढूने जहां दुकान या शोरूम ऐसी जगा होनी चाहिए जहां महिलाओं का अधिक आना जाना हो कोशिश करें कि दुकान या शोरूम मुख्य मार्केट में हो दुकान का इंटीर साफ सुत्रा पॉजिटिव वाइब्स वाला हो जिससे महिलाएं और अन्यलोग आकरशित हो और वो आपकी शौप पर आ सकें इस बिजनस में कितना निवेश लगेगा यदि आप दुकान या शोरूम ऐसी जगा लेते हैं जो मुख्य मार्केट हो तो सब्भाविक सी बात है कि एरिया के हिसाब से उसका किराया और बजट आएगा ये दुकान चौरा है या ऐसी जगापर हो जहां महिलाओं का आवागमन जादा हो ये दुकान आठ हजार रुपए से दस हजार रुपए तक किराय पर मिल जाएगी दुकान को सजाने वाला और अकरशित बनाने में लगबग 50,000 रुपए से 60,000 रुपए तक का खर्चा आएगा दुकान तैयार होने के बाद लगबग 2,000,000 रुपए तक कि आवशकता होगी जिससे लेटिस फैशन के अनुसार माल भरा जा सके उद्द्योगी यहां से ले सकते हैं बैग्स आमतोर पर छोटे शहर के उद्द्योगी कानपूर, दिल्ली और मुंबई जैसे बड़े शहरों से माल लेते हैं इसके अलावा आप अपने शहर के थोग विक्रेताओं से भी बैग ले सकते हैं माल लेते समय एक बात का विशेश ख्याल रखें, यह जो भी बैग लिया जाए वो लेटेस फैशन और अच्छी गुणवत्ता को ध्यान में रख कर लिया जाए जिससे की ग्राहकों का विश्वास बना रहे लेडीज बैग के विवसाए में मुनाफा लेडीज बैग के शॉप में जादा स्टाफ के अवशकता नहीं होती, मातर एक व्यक्ति को रख कर ही आप दुकान चला सकते हैं इसमें अत्यदिक के अत्यरेक्त खर्चे नहीं है, इसकारण इसमें मुनाफ़े का प्रतिशत दर और बढ़ जाता है अच्छी गुणवत्ता के साथ और कम मार्जन के साथ भी अगर ये व्यवसाए किया जाए तो 35% से लेकर 40% तक मुनाफ़ा आसानी से हो जाता है रजिस्ट्रेशन और लोन रजिस्ट्रेशन कराने के बाद ही मिलता है लीडिस हैंडबैक के ववसाए का रजिस्ट्रेशन आप MSME से संबंदिद वेबसाइट पर आल्लाइन करा सकते हैं तो दिखा आपने लीडिस बैक के बिजनस में किस तरह से आप स्टार्ट अप ले सकते हैं और कितना लागत है जो आपको लगानी होंगी और उसके बाद कैसे आप धीरे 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 अपना बिजनस जो है बिल्ड़ अप कर सकते हैं दोस्तो रिस्क फैक्टर हर बिजनस में रहता है लेकिन ये रिस्क उठाना पड़ेगा कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं किस्मत जरूर माइने रखती है और बहुत जादा माइने रखती है तो हाला कि किस्मत पे पूरी तरह से निर्भर मत हुई है आपको खुद भी हिम्मत करनी पड़ेगी और किस्मत भी उसी का साथ देती है जो खुद कुछ आगे करने का कहते हैं कि दम रखते हैं तो किसमत दिनके साथ खुद चल सकते हैं और किसमत आप खुद बदाब सकते हैं इसे अच्छे नोट पर मैं आपसे इजाज़त मांगो भी फिराओंगे एक अच्छे से बिजनस आईगा के साथ हुआ है